यूपी के हरदोई जिले में ड्यूटी पर तैनात दरोगा का शराब पीते हुए एक वीडियो वायरल हो रहा है। ड्यूटी पर तैनात दरोगा बावर्दी खुलेआम शराब पीते नजर आ रहे हैं। इस दौरान बावर्दी दरोगा ने अपनी पगड़ी का भी खास ख्याल रखा। शराब पीने के दौरान दरोगा जी ने अपनी पी कैप को खोखे में रख भगोने के बीच में सुरक्षित रख दिया। ऐसे में दरोगा जी अपने पद और वर्दी की गरिमा भूल गए और खुलेआम जाम छलकाते नजर आए। अब दरोगा जी के जाम छलकाने का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। तो पुलिस अधिकारी अब इस पूरे मामले में जांच और कार्रवाई की बात कर रहे हैं। आपको बताते चलें कि यह पूरा मामला हरदोई जिले के थाना कोतवाली शहर क्षेत्र का है। तस्वीर में नजर आ रहे दरोगा का नाम शैलेंद्र सिंह चौहान बताया जा रहा है, जो ट्रैफिक सब इंस्पेक्टर पद पर तैनात है। यह वीडियो कोतवाली शहर से महज 50 मीटर की दूरी पर नुमाइश चौराहे का बताया जा रहा है, जिसमें सब इंस्पेक्टर बावर्दी शराब पीते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल एक खोखे में बैठकर दरोगा जी शराब पी रहे थे। इस दौरान बावर्दी शराब पीते दरोगा जी पर किसी की नजर पड़ गई और उसने इस पूरे घटनाक्रम का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। हालांकि इस मामले में अब कोई भी पुलिस अधिकारी खुलकर बोलने को तैयार नहीं है। फोन पर हुई वार्ता के दौरान सीओ सिटी विनोद कुमार द्विवेदी ने बताया कि प्रकरण संज्ञान में नहीं है और पूरे प्रकरण की जांच कराई जाएगी और जांच के बाद ही कार्रवाई होगी। हरदोई से अरविंद तिवारी की रिपोर्ट।